हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे। तो आज का ये जो वीडियो रहने वाला है आ, ये रहेगा, अभी मैं अपडेट दूंगा कि किस कल कौन सी और स्टैंपिंग हमें रिसीव हुई है और आ, किस किस की फ्लाइट है। सात तारीख को हम कंफर्म कर रहे हैं, सेवनटीन लोगों का अभी तक हमें Visa रिसीव हो चुका है, तो सेवनटीन की फ्लाइट हमारी सात तारीख की ऑलमोस्ट कंफर्म्ड है। ठीक है, तो ये क्लियर रखिएगा। नाम मैं बताता हूं पासपोर्ट नंबर के साथ जिसके कल रात को Visa रिसीव हुए हैं। ठीक है, तो अभी जो आज ऑफिस में आ रहा है वो आज एग्रीमेंट्स कर लें और पांच तारीख को जो आ सकता है वो पांच तारीख को कर लें, क्योंकि छह तारीख को एग्रीमेंट का टाइम हमारे पास नहीं हो पाएगा। ठीक है, क्योंकि छह तारीख को अगर सात को फ्लाइट है तो छह को दिल्ली भी जाना पड़ेगा। और एक वीडियो मैं इसके बाद अलग से बनाऊंगा जिसमें मेंशन करूंगा कि क्या क्या लेके जाना है, क्या क्या नहीं लेके जाना है, वो मैं अलग सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको बताता हूं कौन कौन से Visa आए हैं। Mister Mohit M zero four five four six four eight, Ompal, Pappu, Hrithik Kumar, Sahil Chauhan, Shekhar Kumar Sagar, ठीक है, सूरज भान सिंह, विशाल, विशाल का पासपोर्ट नंबर है R two five eight four seven two eight. ठीक है, तो ये है मोहित, ओमपाल, पप्पू, ऋतिक कुमार, साहिल चौहान, शेखर कुमार सागर, सूरज भान सिंह एंड विशाल। ठीक है, ये हैं अभी uh, जिनका Visa स्टैंपिंग रिसीव हो चुकी है। अब एम्बेसी का भी कुछ समझ नहीं आता, एम्बेसी क्या कैसे करती है। फर्स्ट बैच में से नौ पेंडिंग है अभी, सेकंड बैच के उन्होंने आठ Visa दे दिए। लेट्स सी, आज होपफुली जो बैलेंस डॉक्यूमेंट्स है, बैलेंस पासपोर्ट्स है, वो भी रिसीव हो जाएंगे। तो कोशिश यही है हमारी कि सीट्स हमें अगर सेम फ्लाइट में मिलती है तो बैलेंस अभी मेरे ख्याल से अठारह पासपोर्ट और है जो एम्बेसी में है, तो अठारह और सत्रह पैंतीस, पैंतीस लोगों की फ्लाइट हम कोशिश करेंगे कि सेम डे हो जाए। अगर सेम डे नहीं होती है तो नेक्स्ट डे होगी। ठीक है, तो इसमें जितने भी जो भी एप्लीकेंट्स हैं जिनका मैंने नाम लिया है और जो सेकंड बैच के भी हैं जिनका टेलीग्राम ग्रुप में मैंने नाम डाला हुआ है, जो Visa स्टैंपिंग होने वाली है या हो चुकी है, वो काइंडली बी रेडी, तैयार रहें। अब हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि दिवाली मना लो, एक दिन चलेगा, दिवाली मना लो, दिवाली के बाद एक भी दिन नहीं है हमारे पास। ठीक है, क्योंकि हमें बहुत काम अभी पेंडिंग है, एग्रीमेंट्स होने हैं, वीडियोस होनी है, lots of things are there. So जल्दी से जल्दी रेडी हो जाइए। और जो बाकी बच्चे हैं I think forty forty three forty two forty three उनका भी जो है वो visa स्टैंपिंग वगैरह visa अप्रूवल वगैरह जो भी है वो भी आने वाला है इन प्रोसेस है, ठीक है। तो I think बीस तारीख से पहले सबकी फ्लाइट्स हो जाएगी, जो मुझे लग रहा है बाकी बैलेंस का भी। तो जिस जिसका जैसे जैसे आ रहा है वैसे वैसे हम अपडेट कर रहे हैं। न्यू कॉन्ट्रैक्ट अभी नहीं आया है तो काइंडली न्यू कॉन्ट्रैक्ट के लिए कॉल्स मत कीजिए। नया visa अभी नहीं आया है, अभी सिर्फ बात चल रही है। और जो मुझे लगता है कि हमारा फर्स्ट ग्रुप अराइव होने के बाद ही और उनकी वर्किंग देखने के बाद ही कंपनी हमें बैलेंस कॉन्ट्रैक्ट देगी कि हाँ इतने वर्कर्स आप और मंगवाइए, लेके आइए। तो सो Work visa के लिए भी कॉल मत करिए, क्योंकि बहुत ज्यादा अभी हमारे uh, जो है वो आ, काम बहुत ज्यादा है। अभी एग्रीमेंट्स एक कंट्री का नहीं, अलग अलग कंट्रीज का काम चला हुआ है। तो अभी अननेसेसरी Work visa SERBIA का कॉल करने का कोई फायदा नहीं है। जिस दिन मैं वीडियो बनाऊंगा उसके नेक्स्ट डे डायरेक्टली ऑफिस आ जाए, ठीक है। तो हो सकता है मैं SERBIA से वीडियो डालूंगा तो वो दस दिन बाद डलेगी, पंद्रह दिन बाद डलेगी या दो दिन बाद डल जाएगी। सो ये डिपेंड करता है कंपनी <coughs> सॉरी कंपनी कब हमें जो है अप्रूवल देती है, राइट। सो एक वीडियो और बनाऊंगा मैं इसके बाद, क्या क्या हमें चाहिए, तो वो भी अपलोड करेंगे थोड़ी देर में। तो अभी का सिनेरियो यही है कि जितने भी एप्लीकेंट्स हैं ये तैयार रहें और फ्लाइट जो है सात तारीख की मोस्ट प्रॉब्ली आठ बजे शाम के आसपास की होगी, वो मैं सारा आपको अपडेट कर दूंगा। तो काइंडली यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग पांच तारीख तक अपना सारा फॉर्मेलिटीज, पेमेंट्स, ये वो सब क्लियर कर दें, कि उसके बाद हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए stay safe, stay home, bye bye, take care, thank you.
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.